आज कि जो मारी वीडिए होने वाली है बहुत ही इंट्रेस्टिंग और बहुत दमाकिदार वीडियो होने वाली है क्योंकि आज कि हमारे वीडियो होगी वह साथ-इसथ इसके अंदर अलग ज्यों कैटेगरी है तीसरी चीज में आपको बता दू यह पर्मानेट वेकर्ची रहेगी एनकी ऐस में कोई भी कॉंटेक्ट नहीं है यह पर्मानेट वेकरची है सेलरी इसके इसके रहा बहुत अच्छी आपको देखने जो मिलेगी तीसरी चीज मैं आपको बता दू vacancies देखने को मिल रही है ठीक है यहां permanent vacancy होने वाली है इसके अंदर देख लिए advertisement for recruitment of the various non-technical post के लिए आपको क्या है यहां पर advertisement number जारी किया गया है इसके अंदर कौन-कौन सी post रहने वाली है उसके बारे में हम directly discuss कर लेते हैं सबसे पहले name of the पोस्ट के बारे में देख लिएगा deputy register की post है junior assistant की post है accountant की post है जो भी candidate जिस भी category से इसे देख रहा है वो जरूर देखिए फार्मसिस्ट की post है यहां पर security officer की है medical officer की है लेकिन जो हम सबसे important बात करने वाले हैं वो करने वाले हैं आमारी इसके इसका इसकी मिन्माम एज लिमिट आपको देखने को मिलेगी ठीक है इसका जो salary आपको देखने को मिलेगी आपको माइडिया बता दो तो मिन्माम आपकी इसकी salary रहने वाली है 75,000 रुपगे के साब की salary होगी क्योंकि इसमें TIA जूडेंगे परमानेंट वेकंसी है तो इसी साब से हैं वेकंसी आपको देखने को मिलेगी ठीक है उसके बाद में हम इसके इंदर नेक्स डिसक्स करने वाले हैं हमारी जो इस्टापनस की वेकंसी है उसके जो education qualification के बारे में हम तोड़ा discuss कर लेते हैं यहाँ पर यह देग लिजिए यहाँ पर 7 नमर पर स्टाप नर्सकिवेकंशी है हम बात करते हैं education qualification के बारे में सबसे पहलें intermediate 12 होनी चाहिए science के साथ और के इंगी जो divisions液 किया साथ वो होनी चाहिए यहां कि 12th के अंदर science उसके बाद GNM होने ची वो candidate क्या कर सकते हैं इस vacancies को apply कर सकते हैं इसी के साथ मैं आपको बता दू यहां पर pharmacist की vacancy है आपको जिन candidate ने degree कर रखी है फार्मेशी के अंदर या डिपलोमा कर रखा है फार्मेशी के अंदर वो candidate क्या कर सकते हैं इस vacancy को apply कर सकते हैं उसके बाद में next इसके तर मैं बात करने वाला हूं कुछ general instruction दिये गए हैं यहां कि application form के बारे में किस प्रकाल से आपको apply करना है तो www.cit.ac.in यह इसकी official website है इस official website पर विजट करो यहां से जो application form है उसको आपको provide करवाया गया है ठीक है उसके बाद में next मैं आपको एक application fees के बारे में थड़ा सा हम यहां पर discuss करने वाले हैं तो general category है और OBC category है उसके लिए 1000 रुपा आपको fees देखने को मिलेगी SCA category है और STPWD इन category के लिए आपको 500 रुपा fees देखने को मिलेगी यह रहेगी आपकी application form fees ठीक है उसके बाद में next के अंदर कुछ चीज़े दीएगी है जो भी experience वागेरा है वो सारी चीज़े आपको इहां पर देनी है आपका application form है वो सारी चीज़े आपको देनी है लेकिन मैं selection process के बारे आपको देखने को मिलेगी वोर्ड डेट रहने वाली है 25 जून यानकि देख लीजिए the last date of the recipient of the online application is 25 जून यानकि 25 जून midnight तक क्या है यह application form आप भर सकते हैं इस 25 जून के बाद आप इस application form को नहीं भर पाएंगे तो यह आपके लिए सभी interesting चीज़े हैं कि आप इस application process के बारे में हम थोड़ा सा यहां पर discuss करने वाले हैं कि आपको application form है वो किस प्रकार से apply करना है किस प्रकार से नहीं करना है क्योंकि application form apply करना सबसे important चीज होता है आज की vacancies के अंदर तो सबसे पहले देख लीजिए आपको क्या करना है official website पर जाना है www.act.ac.in जो इसकी official website ह जो अप्र ढाये वहां पर आप जाईए वहां से जो application format है उस format को आप डाउनलोड करिएग गा वह 2 format के पाद जो भी format के इंदर मांगा गाए है अपनी जो application fees जो भी चिज़े मांगी गई है वो सारी चीजे आपको क्या करना है उसके अपने अपने self attested करना है उसके बाद application for आपको क्या करना है यां कि यह क्या है ओफ-लाइन मोड रहने वाला है आपका उस एनफ को आपको भेजना है और आपको किस पोस्ट पर अपलाई करना चाहते हैं और आपको क्या करना है यह एडरस देख लीजिएगा इस एडरस पर आपको क्या करना है अपने अपलिकेशन फोर्म को सेंड करना है वे तो वाई पोस्ट करें या फिर आप सेल्फ जाकर करें यह सारी चीज़े आपको बताना बहुत ही ज़रूरी था अगर वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब सब्सक्राइब जरूर करते जाएं बैल आइकन गोन करते हैं इससे ही अपने वीडियो हम आपके पास टाइम से लाते रहते हैं थैंक्यू सो मच जैं झांे setup करेंब लाकर सुम्का तो लाकर समें उक भीडियो हम आपके मोच लग चाने बिदियो हम लागर चार वीडियो हम् लागरूरी जाँत